नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गुरुमुखी साधना चैनल पर। और मैं ज्ञानूराम आशा करता हूँ कि आप सभी भाई बहन अच्छे होंगे, वह स्वस्थ होंगे और भगवान आपको अच्छे रखे और वह स्वस्थ ही रखे। तो भाइयों, सबसे पहले तो आपको दिवाली आ रही है, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब थोड़े दिन बचे हैं और सभी साधक जन तैयार हो जाए दीपावली की साधना करने के लिए। दीपावली के लिए अच्छी अच्छी साधना लेके आया हूँ। ये आज ही साधना लेके आया हूँ, यही एक ही दिन की है और आगे बहुत सारी एक एक दिन की साधना दूंगा। तो मेरे भाई साधक जन हैं जिनकी बात नहीं नज़र खुली या जिनकी रूहानी पावर वगैरह तेज़ है, वो भाई साधक साधना कर सकते हैं, जो गुरु दीक्षित हैं, ठीक है, वो कर सकते हैं। और वह मेरे शिष्य, वह मेरे शिष्य जो किसी भी वजह से मेरे से उन्हों का व्हाट्सअप डिलीट हो गया या साल साल पहले जुड़े हुए हैं, जिन्हों को क्या है कि मेरा नंबर नहीं मिल रहा या नंबर तो मेरे ये पड़े ही हैं और मेरे जो मतलब मेरे से दीक्षित है उन सभी को आगे आके वो कर सकते हैं, लेकिन उन्हों का गुरु मंत्र सिद्ध किया हुआ होना चाहिए और रक्षा मंत्र जो जो चीज़ें मैंने दी है वो उनकी सिद्ध की हुई होनी चाहिए उसके बाद, ठीक है। और ये प्रत्यक्षीकरण है, पूर्णता प्रत्यक्षीकरण है। तो आपको क्या करना है, इसकी विधि सुन लीजिए। ये परी की साधना है, ये कायनात परी की साधना है। कायनात परी एक महान परी और एक ताकतवर परी है, ठीक है। ये हर वो काम कर सकती है, हर असंभव को संभव कर सकती है। इसको प्रत्यक्षीकरण कर लिया जाए तो आप बहुत बड़ी रूहानी शक्ति के मालिक हो जाएंगे। और बहुत बहुत मतलब कि कहने में ये साधना करने के बाद और आपको कोई साधना करने की आवश्यकता नहीं रहती। एक नॉर्मल इंसान को जो कि अपने मतलब कामों में प्रयोग लेता है तो ये हर चीज़ में आपकी मदद करेगी, हर चीज़ बताएगी भी और करेगी भी, ठीक है। तो ये इसका तरीका है, तरीक़ेकार क्या है वो भी आपको बता देता हूँ। तो आप सभी साधक भाईजन जुड़े रहे वीडियो के साथ और वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें। तो इसका विधि कुछ इस प्रकार है। ये वैसे तो आप किसी भी दिन कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, किसी भी दिन कर सकते हो, लेकिन करना आपको रात को है। आप <laughs> आप सोच रहे होंगे किसी दिन कर सकते हो, करना रात को। वैसे तो मतलब ये अमावस पूर्णिमा ऐसे दिन रहते हैं ना, उन दिनों में कर सकते हो। बाकी और कोई पर्व हो तो उस पर भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन दीपावली पे ये मित्रों उन लोगों को भी प्रत्यक्षीकरण हो जाता है जिनके अंदर ऊर्जा भी बहुत बहुत कम होती, उन्हों को भी हो जाता है। लेकिन भैया एक बात बता दूं, मेरे से पूछे बगैर और मेरे से बगैर आज्ञा के करोगे, उसका हानि और लाभ वगैरह जो भी होगा उसका खुद जिम्मेदार होगा, मैं नहीं हूँगा। और जो जो भाई मेरे से दीक्षित हैं, मेरे पर्सनल नंबर दिए हुए हैं साइट वालों के अलावा, उन पे संपर्क करके और मेरे से आज्ञा ले सकता है। और वैसे इसकी इजाज़त आम है, ठीक है। मतलब जो अनजान लोग पंगा लेंगे उसकी बात मैं कर रहा हूँ। अनजान लोग तो मेरे को पता, वो तो पंगा लेंगे, वो तो सोचते अभी ये और कल एक और आएगी, वो इससे सरल। ऐसे सरलता के पीछे पीछे भागते ज़िंदगी बर्बाद कर दी, एक साल बर्बाद कर दिया, कुछ भी नहीं प्राप्त कर सके। वैसे लोगों को मैं कहता हूँ यार कुछ किया करो, ऐसे मत भागा करो, ऐसे मत भटका करो। और हाँ, एक चीज़ और कि भाई जो भाई लोग भूत प्रेत जादू टोना या किसी के ऐसा सिस्टम है किसी के घर पे कि मतलब उसको सवारी आती है देवता की, वो किसी ने बांध दी है, बीस साल पच्चीस साल तक बंधी हुई है सवारी, वैसे लोग हो या जिन्हों के ऊपर भूत प्रेत आके नाचते हैं और खेलते हैं वैसे लोग हों, मतलब कि ज़बरदस्त वाले एकदम कि उनको पूरी तरीके से भूत परेशान कर रखा हो, ऐसे ऐसे भूत। मैं तो भूत यार छोटे मोटे पंगा नहीं लेता हूँ हम लोग, मैं तो या तो पंगा लेता नहीं और लेता हूँ तो बड़े बड़े। अभी ऐसे भूतों वाला जो एकदम खेल रहा है उस अंग पे आके पूरा, ठीक है, या ऐसे लोग ऐसे जो भूत प्रेतों से पीड़ित है या बड़ा कोई तंत्र किसी ने करके रखा हो, चौकी मैली वगैरह, मैली की चौकी या कोई किसी भी चीज़ की चौकी वगैरह छोड़ के रखी हो, तो वैसे साधक मेरे से संपर्क करे। और कोई साधक मेरे मार्गदर्शन में रह के और साधना करना चाहता है और तो उनका शुल्क है भैया, मैं बता दूं एक बार ही आपको शुल्क लिया जाएगा इकतालीस सौ रुपये, उसके बाद आगे कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा और आपको साधना मेरी मार्गदर्शन में करवाई जाएगी और मेरे अनुसार ही साधना करवाई जाएगी। मैं उसको मेरे हिसाब से ही हैंडल करूंगा, ठीक है, कि ये नहीं कि वो कभी क्या मंत्र मांगे कभी क्या, उसको ज़रूरत होगी और वाकई में ज़रूरत है तो वो चीज़ उसको मिलेगी, ठीक है। बाकी उसको पूरा तंत्र सीखना तो सिखाऊंगा। तंत्र सीखना ये नहीं है कि खाली हम लोगों ने एक चीज़ को प्रत्यक्ष कर लिया कर लिया। मानते हैं आपको वीडियो मित्रों बड़ी हो गई, लेकिन मैं आपको बात पूरी बताता चलूँ कि मान लिया अभी तंत्र सीखना कोई एक दिन का या कोई मतलब समझो कि साल भर का या छः महीना का ऐसा खेल नहीं है। तंत्र में लोगों की ज़िंदगी बीत गई, क्यों बीत गई? तंत्र कहने में सरल है और करने में उतना ही। तो इसी हिसाब से तंत्र को कहना कहना जितना सरल है ना, तंत्र शब्द ये छोटा नहीं है। मंत्र शब्द अब मानो, मंत्र का एक मंत्र मानो तीन अक्षरों का है, लेकिन कितना बड़ा उसका कितना बड़ा महत्व, उसी टाइप तंत्र का भी ऐसा ही महत्व है। तंत्र में ये नहीं, अब आपको ये एक परी कर ली, सिद्ध कर ली, साक्षात कर लिया, आपने सब कुछ कर लिया, ठीक है, सिद्ध कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, उसी को बांध दिया किसी ने, फिर कैसे खोलोगे? आपकी नज़र बांध ली, किस कैसे खोलोगे? तो इसीलिए तंत्र पूरा सीखो, कभी भी कोई भी चीज़ में। अभी लोगों को मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जो कि कहते हैं और उनको काम सिद्ध हो जाता था, और मतलब बड़ी बड़ी उन्होंने बड़े बड़े पीरों के उनके ऊपर हाजिरी आती थी, लोगों ने बांध दी है। गुरु गोरखनाथ की हाजिरी बांध देते यार, हनुमान जी की, भैरव जी की और महाकाली की चौकी थी, ये तो आजकल आम बन जाती है।
तो वो क्यों बांध देते हैं? क्योंकि हम लोगों के पास पूरा तंत्र नहीं सीखा हुआ है, पूरी विद्या नहीं सीखी हुई, कैसे हम लोग अपने आप का बचाव करें, कैसे देवी देवता हमारे बांध लेता कोई तो छुड़ाए, ये सब चीज़ें सीखी हुई होनी चाहिए आदमी की, बाद में जाके तंत्र में वो सक्सेस हो, हो पाता है, ठीक है। तो मेरे नंबर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिखे हुए मिलेंगे। जो साधक भाई कुछ साधना वगैरह सीखना चाहे तो उसको बेशुल्क लगेगा, सीधी बात बता दूँ, क्यों कि मेरे को एक आदमी को दिन को एक आदमी के लिए भी खोटी होना पड़ेगा, चार आदमियों के लिए भी खोटी होना पड़ेगा। वो जो चीज़ मांगता है उसको मेरे को लिखना पड़ता है, टाइप करके देना पड़ता है, उनको हर दिन का उसका अनुभव लेना पड़ता है, अनुभव के आधार पर उसको सब चीज़ें समझानी पड़ती है। ऐसा करके मित्रों वे हम लोगों को और तो कोई काम नहीं कर सकते ना, हम भी आपके लिए रहते हैं, तो वह शुल्क लगेगा, ठीक है। अगर किसी को पसंद हो तो आए, और कोई नहीं करना चाहता तो फिर रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, बाकी हमारा शुल्क लगेगा, ठीक है। और जो कोई गरीब गुरबा लोग होंगे उनको मैं देख लूँगा अपने हिसाब से, उनको अर्जेंटमेंट कर लूँगा। जिन्हों को दीक्षा लेनी है वो अपना फ़ोटो और अपना एड्रेस, ये दो चीज़ें भेज दें, अपना फ़ोटो और अपना एड्रेस, अपना नाम और पिताजी का नाम, ठीक है, जिन्हों को दीक्षा लेनी है, ठीक है। तो आज का फिर वीडियो शुरू करते हैं। आज जो साधना दे रहा हूँ, आपको क्या करना है कि रात को दो बजे ये साधना शुरू करनी है। आप जैसे दिवाली, होली, होली के एक दिन पहले धनतेरस वगैरह ऐसे शुभ मुहूर्त आते हैं ना, जैसे दीपावली आती है, नए साधक है वो क्या करे, तीन चार दिन पहले ही शुरू कर ले साधना, ताकि ऐन सही समय पर एकदम सेट हो सके और वो मतलब प्रत्यक्षीकरण हो सके। तो आप, आपको सामग्री क्या लेनी, बाकी इसमें कोई भी आपको सामग्री नहीं लेनी, जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वैसे ही करना। आपको चार या पांच साधु या ब्राह्मण लोग हैं उनको खाना खिला देना सबसे पहले, साधना शुरू करने से पहले। रात को ठीक दो बजे मैं मंत्र बता रहा हूँ, उस मंत्र का आपको जाप करना है। मंत्र है या अल असल। तो मित्रों मंत्र ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के दूंगा, ये आपको समझ में नहीं आएगा, ये मंत्र सिफली टाइप का है, ठीक है। और ये परी भी, ये साधना भी सिफली है, आपको ये भी बताता चलूँ, ठीक है। तो इसमें भैया आपने मान वगैरह का आप जिम्मेदार होंगे, सिफली है ये साधना पूरी, और परी का नाम है जो ये कायनात परी है, ठीक है। मंत्र कैसे जाप करना वो बता देता हूँ आपको, ये कि मतलब कितने बार पढ़ना। ये मंत्र आपको चार हज़ार दो सौ आठ बार मंत्र पढ़ना, फिक्स रहना चाहिए, आगे नहीं कोई पीछे, ठीक है। आपको एक ऐसा कमरे का तलाश करना एकदम बंद हो चारों मेरे से, रात को ठीक दो बजे उसमें जाना है और आपको उसमें कुछ इतर खुशबू वगैरह बखेर देना है, ठीक है। और आपको आंखें बंद रखे या खुली रखे कोई दिक्कत नहीं, उधर खुशबू बखेर के आंखें खुली रखे या बंद रखें।
और आपको इस मंत्र का जाप करना शुरू कर देना। मंत्र आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिख के दे दूंगा अभी, ठीक है। और आप देखोगे मिलेगा उसमें, उसमें मेरे नंबर मिलेंगे। उसमें मेरा दूसरा चैनल है गुरुमुखी उस्ताद मुखी अमल, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, उस पर भी आज वीडियो आएंगे, ठीक है मित्रों। तो ये जो है साधना, आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ रात को दो बजे आपको जाके बैठना, चार हज़ार दो सौ आठ बार इस मंत्र का जाप ही करना। कोई भी करके देखिए, ये आपको दिवाली से मित्रों एक दो दिन पहले ही, चार पाँच दिन पहले ही शुरू कर दे।